बिहार में जेडियू और बीजेपी गडवंदन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। जेडियू नेता अगनीपत योजना के विरोध में रह रहकर बीजेपी सरकार के खिलाफ खुल कर बयानबाजी कर रहे हैं लेकिन खुद सीयम नितीश कुमार चुपपी साधे हुए हैं। पांच दिन तक चले मौनसून सत्र के दौरान भी वे पूरी तरह से चुप रहे। भारन करना आने वाले सियासी तुफान का संकेत है। नितीश की चुपपी को समझने के लिए सियासी जानकार उसे अगनीपत योजना से जोड़ कर देख रहे हैं। ने नेता तक बता डाला। उन्होंने बयान दिया कि 2025 तक नितीश कुमार ही बिहार में मुख्यमंत्री बने रहेंगे। धर्मेंद्र प्रधान ने ये भी साफ किया था कि नितीश कुमार बिहार NDA के नेता है। जेडियू संसदिय बोर्ड के चेर्मेन उपंद्र कुश्वहा ने शनिवार को कहा कि नितीश कुमार को लेकर किसी के मन में कोई शंका है तो उसको निकाल दें। बिहार में जब से NDA है नितीश कुमार ही उसका चेहरा है और जब तक बिहार में NDA को रहना है नितीश कुमार ही उसका चेहरा होंगे। बिहार के सियासत में बिहार के मुखिया की चुप्पी ज़्यादा दिनों तक चलना ठीक रही है। फिलाल इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और देश रदुनिया की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें आज तक। फालतू बात या बक्वास नहीं करेंगे बर्दाश्ट खड़ी हो जाएगी खाट जब चित्रा लगाएगी वाट वाट लगाती चित्रा त्रिपाट सिर्फ आज तक डिजिटल पर झालतू